हेलो एक्रीवन तो आज हम बात करते हैं अंडरस्टैडिंग सिप्रेजिस्टर उसें फिंगर कैट सो सबसे पहले हम यह जानते हैं कि इस सर्किट को बनाने में हमें किसकी सिप्पोनेंट की जरूरत पड़ी तो हमें सबसे पहले 83 जरूरत पड़ी फिर 8 बिट सिप्रेजिस्टर की फिर पाउर सप्लाई की फिर आठ रेजिस्टर वन कीलो ओम के और आठ एल्डीडीज सेम कलर की सो इतने कंपोनेंट की हमें जरूरत पड़ी अब हम आते हैं कि इस सर्किट में हो क्या रहा है इसका कनेक है और फिर यह जो इसका टर्मिनल वन है यह हमारा एट बिट सिप्रेजिस्टर से कनेक्ट है और जो इसका टर्मिनल टू है यह हमारे एनोड पिन के एलीडी से कनेक्ट है और एलीडी एलीडी में दो पिन होती है आपको पता होगा एनोड और कैटोर तो हमारे जो एनोड है यह तो register के terminal 2 से connect है और जो इसका cathode pin है यह हमारे power supply के negative terminal से connect है इसी तरह सारे register से LED connect है और LED का जो cathode pin है यह हमारे negative terminal से connect है यह हमारे register LED और 8 bit register का connection अब हमाते ATTN और power supply और 8 bit register connection के तरह यह जो ATTN का power pin है यह हमारे positive pin के power supply से connect है फिर इसका जो PB2 है यह हमारे shift register के input pin से connect है और फिर यह जो PB1 है इसका यह हमारे shift output register clock से connect है और इसका जो PB0 है यह हमारे shift register clock से connect है उसके बाद जो ground pin है इसका यह positive pin से positive pin के battery से connect है तो यह हमारा रहा ATTN और power supply 8 bit register connection एक एक पिन बची थी जो 8 bit register clear है यह हमारे positive pin से बाटरी से connect है तो हमारा यह रहा connection part अब हम चलते हैं code की तरह तो इस इस आफ कोड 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 में सहसरे पहले constant integer है clock is equal to 0 और latch is equal to 1 data is equal to 1 यहां basically value रखे हैं इसकी clock की 0 latch की 1 और latch क्या होता है basically circuit होता है जो कि किसी bit को store करता है 1 into 1 के ratio में input output के ratio में so उसके बाद हम आते हैं white setup है white setup में pin mode clock output pin mode latch is output pin mode data तीनों pin हमारी output भी नहीं है उसके बाद हम white so में आते हैं white so bit byte में digital right latch is low latch is low then shift out data clock msb first and v msb means most significant bit उसके बाद फिर हम क्या करते हैं यहां पर digital right latch is low हो गया है तब हमारा क्या होगा कि shift out में data clock msb first v होगा उसके बाद digital right latch is high जब हम यह shift out की condition apply कर देंगे तो हमारा latch हो जाएगा मतलब हमारी LED जल जाएंगी चीक है उसके बाद हम white loop करते हैं कि कितने डिर वाइल लोम बेसली तब लगाएंगी कि कितने duration के बाद या पर कितनी देर बाद हमारी LED जले तो हम यहां पर int i is equal to 0 रख दिये हैं और i is less than 250 and plus plus i मतलब एक यह range है हमारी 250 इसके कम रहेगा तो LED हमारी जलेगी और जलेगी कितने देर बाद जलेगी तो यह delay क्या लिखा 500 millisecond it is a millisecond not a second ओके तो मतलब 500 millisecond के बाद एक next LED जलेगी और जलेग की sequence में पहली एक led जलेगी उसके बाद His100 जलेगी इसके बाद फिर यह डी जलेगी जलेगी श्रस्त फिर पाहले एक LED जलेगी द इसको फिर बाद ढोदो चलेगी चाहिए और रहें हमारा PowerPoint करेंगे कराद हाद है करेंट फ्लो हुने लगा सरकेट में सो हम देख रहा है कि एक लीडी जली को दूसरी चली फिर फॉर्थ पहुंचई ऑफ फिर पहले फिर आ गई अब फिर फाही दूसरी जलेंगी फिर तीसरी जलेंगी पर अब फिर उसके बाद मालब जब तक पूपी जिस एलीडी को आपको जलाना है उस एलीडी की पीछे जब तक सारी लीडी नहीं जलेंगे तक आगे लीडी जली नहीं सकते तो हमारा यह समयलेशन पार्ट था और मुझे लगता है आप समझ भी गया होंगे सो यह हमारा अंडेस्ट्रेडिंग से प्रजिशन यूजिंग तिंगर का सरकीट डाइग्राम कनेक्शन पार्ट सेमिलेशन पार्ट कोडिंग पार्ट था और मुझे लगता है आपको यह अच्छा लगा होगा धन्यवाद